घरेलू आउसदी में आपका स्वागत है हलो फ्रेंड्स आपके सामने आज हम एक विशेश प्रकार के रोक के बारे में बताने जा रहे हैं और उसका समचित इलाज आपके सामने प्रस्थूत करेंगे यह रोक सामानता हर व्यक्ति को हो सकता है 35-40 वर्ज उम्र के बाद क्योंकि जो हड्डियां होती है उनकी केल्सियम पावर घटने लगती है और जिसके कारण जॉइंट जॉइंट में काफी पेन होने लगता है दर्द होने लगता है तो इसका इलाज क्या है घरेलू इलाज क्या है और इससे कैसे निजात पाया जाए इन सब बिमारियों का इलाज आपके सामने मैं इस वीडियो के जड़ी आपके सामने लेके आया हूँ सबसे पहले यह बताना चाहूँगा दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप इसे सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले भविश्क के वीडियो आपको असाने से प्राप्त हो सके चले देखते हैं दोस्तों कि इसमें करना क्या है गठिया के इलाज में करना क्या आपको और आपकी महतपूर सामगरी क्या क्या है महतपूर सामगरी में आपको बथुए का साग करस जी हां आपको बथुए के साग करस 20 ग्राम निकाल लेना है और 20 ग्राम निकालके आपको सुबह खाली पेट इसको पीना है चाहे सुबह पीजिए और चाहे साम पीजिए हो सकता है तो आप दूनों टाइम पीजिए लेकिन 20 ध्यान रहा है बतुए का साग का रस 20 ग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए और इसको लेने के बाद 2 गंटे तक आप कुछ खाए पीए नहीं ये ध्यान जरूर है ये तो प्रथम प्रकिरिया हो गई दूसरा आप ये भी कर सकते हैं अमरूद का नया पति जो नहीं कली निकलती है अमरूद की उसे लेके आप पीस लें और उसमें काला नमक डालके और उसकी दो पतियों को डेली दो से तीन महीने तक खाए तीसरा उपाई ये है कि लहसुन का आठ कली छिल के दूद में डालके दूद में डालके और उसे पिए यानि कि आपको कली भी खाना दूद भी पीना है तो ये तीनों चीज आप अगर करते हैं या फिर कोई एक ही चीज करते हैं और उसको कम से कम दो से तीन महीने तक करते हैं तो निश्चीत तौर पे दोस्तों ध्यान दीजिए और निश्चीत तौर पे आपको किसी भी आप देख सकते हैं यहां पर बतुए का साग और बतुए का साग के बाद आपको यह अम्रूत का नकली और फिल लशन लशन को आपको मिल्क के साथ लेना है और यह आप सुबा ले सकते हैं लेकिन बतुए कारस आपको सुबा खाली पेट 20 ग्राम लेना है बतुए कारस काफी क करेगा जॉइंट फेन में दोस्तों बत्यूए का और ब्लयकम difference क्लिक्छं मौडल से प्रयोग कर सकते हैं उनके कई सारे मोड राव सकते हैं बत्यूए को कॉड़ी भी बनमा के खा सकते तो बत्वे का शाग भी बनता है वो भी खा सकते हैं यानि अधिक सदिक मात्रा में बत्वे का प्रयोग लेकिन अगर सुबह आप इसका किवल साग का रश पीते हैं 20 ग्रम तो काफी फाइदेमंद होगा दोस्तों इसलिए ये सब चीजें आपके सामने मैं लेके आया हूँ बत्वे का साग का रस तो जॉइंट के लिए राम बाण है दोस्तों इसलिए आप लोगों से मेरा आगरा रहेगा कि इन सब बिमारियों के लिए ये सब आउसदी ट्राई कीजिए और आप भयानक गठिया के इलाज आपके सामने मैं लेके आ आया हूँ तो इससे आप लाब उठाएं धन्यवाद दोस्तों